इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
इम्यूनिटी बूस्ट के लिए Auric Kadak Moringa मसाला चाय कोई साधारण पेय नहीं है। कई लोगों के लिए दिन की शुरुआत आदर्श रूप से एक कप ताज़ी बनी चाय से होती है, जिसे हल्के नाश्ते या बिस्कुट के साथ परोसा जाता है। पारंपरिक रोजमर्रा की चाय के अलावा चाय की कई अन्य किस्में भी हैं। चाय का सबसे लोकप्रिय प्रकार कड़क मसाला चाय है, जो चाय का एक मजबूत और अधिक स्वादिष्ट संस्करण है। ये पारंपरिक चाय का एक गर्म, मसालेदार और आरामदायक स्वाद है। कड़क मसाला चाय एक शक्तिशाली जादुई अमृत है, जिसे शरीर और दिमाग को तरोताजा और पुनर्जीवित करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, खासकर जब कोई थका हुआ हो या किसी बीमारी से उबर रहा हो। बाजार में अन्य हर्बल चायों के विपरीत मोरिंगा के साथ Auric Kadak मसाला चाय विदेशी मसालों और पौष्टिक मोरिंगा चाय की पत्तियों का एक असाधारण मिश्रण है। इस जैविक चाय पाउडर से बनी पौष्टिक चाय में एक उल्लेखनीय और अनोखा स्वाद होता है, जो इसे सामान्य रोजमर्रा की चाय से कहीं अधिक बढ़ा देता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अन्य हर्बल चाय के विपरीत मोरिंगा के साथ Auric Kadak मसाला चाय बेहतरीन जैविक चाय पाउडर है, जो मुख्य सामग्री के रूप में मोरिंगा की पत्तियों और सात चुनिंदा मसालों के गुणों से भरपूर है। दो, असम की फ्लश ब्लैक टी रोग प्रतिरोधक क्षमता के साथ साथ हृदय और मस्तिष्क के स्वास्थ्य को भी बढ़ाती है। तीन, डुआर्स यानी कि पश्चिम बंगाल के बेहतरीन मोरिंगा में शक्तिशाली विटामिन और खनिज हैं। यह एंटीऑक्सीडेंट का भी एक समृद्ध स्रोत है, जो त्वचा, बालों और स्वस्थ शरीर के लिए बहुत अच्छा है। चार, ऐसी हर्बल चाय समग्र स्वास्थ्य और शक्ति बनाए रखने के लिए बहुत अच्छी हैं। पाँच, सिक्किम का उच्च गुणवत्ता वाला अदरक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है और तनाव को कम करने में मदद करता है। छह, इडुक्की यानी कि केरल की दालचीनी और इलायची शरीर की पाचन प्रक्रियाओं को सुव्यवस्थित करके वजन प्रबंधन में सहायता करती है। सात, मेघालय की तुलसी विटामिन सी और जिंक से भरपूर एक प्राकृतिक प्रतिरक्षा बूस्टर है। आठ, मेघालय की काली मिर्च सूजन को शांत करती है और चयापचय दर में सुधार करती है। नौ, अरुणाचल प्रदेश का स्टार एनीस अपच और सूजन को कम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।